डेविड जे शुवार सा अगला विशह है अपने दिमागी इंजर नू चलू करो मशीनी ठांग बाल एक नौजवान लेखक बढ़ना चौन्दा सी पर उन्हें जेड़ा कुछ भी लिख्या वो सफल लेखत नहीं सीक्या जा सकता एस लेखक ने मेरे सामने परवान कीता कि मेर समस्या आया है कि कई वर पूरा दिन जा पूरा हफ्ता निकल जन्दा है मैं एक पेज भी नहीं लिख पाऊंदा है उन्हें क्या लेखन रचनात्मक कार जाए इदेली तो अनू प्रेधना मिलनी चाहिए तोड़ा मूड होना चाहिए इस साथ चाहिए कि लेखन रचनात्मक होनदा है पर मैं तो उन्हें एक सफल लेखक दी गल दसना चाहिए जन्हें किया सी कि इही ओ राजदी गल है जिते कारण हो इन्हा सफल लेखक लिखंच कर पाया है मैं दिमाग नू मजबूर करन दी तकनीक दा इस्तेमाल करना मेरे कोल हर कम दी डेड़ लाइन मौजूद ह मैं प्रेर ना दी अस्मान तो उत्रन दा इंतजार नहीं करदा मैं मूड दे सही होन दा इंतजार भी नहीं करदा मैं मूड बनोना पेंदे ए रहा मेरा तरीक का मैं अपने टेबल कुर्सी ते बैठ जाना फिर मैं अपनी पैंसल चुक के लिखन बैठ जाना चेड़ा भी मन चौनदा में लिखन लगदा, मैं हाथ चलो ना, कुछ समय बाद मैंनो पता ही नहीं चलदा, कदो मेरा दिमाग सही राधे चला जन्दा, मैंनो प्रेज ना मिल जन्दीए, ते सच मुची मेरा लिखन दा मूड बन जन्दा है, कई भार जो दो मैं लिखन नहीं रहा हूं दा, सामी मेरे दिमाग चाचंचे त जोरदार विचार आजन देया, पर इहोजे विचार मेरे लिए बोनस वांग है, ज्यादा तर चंगे विचार मेरे दिमाग ता दों देया, जदो मैं कम करन डैठ चान। कारज होन तो पहला कारज करना पेंदा, इस रिस्टी दा सूल है, कोई वी चीज अपने आप शुरू नहीं हों दियो, यंतर ही वी नहीं, जिनादा तुसी रोजान ना इस्तेमाल कर दियो, तो अडे का चाटो मेटिक एर कंडिशनर होईगा, पर तो अनुँ अपने मान चाहा ताप मान चोंड नहीं पेंदे, उद्धम करना पेंदे, तो अडे कार अपने आप गेर बदल लेंदिये, पर उत्तो पहला तो अनुठीक लिवर दबना पेंदे, एही सिदांत दिमाग उद्धम दे बारे वीए, तो अनुठ अपने दिमाग नुँ सही गेर विच लिएव तद ही ए तो अडेली सही कम करेगा, एक नौजवान सेल्स मैनेजर ने दसिया क्यों किस तरह अपने सेल्स मैना नो मशीनी टंग नल दिन शुरू करन दी ट्रेनिंग दे, हर सेल्स मैन जान दे कि करकर जाके समान बेचन वाले सेल्स मैना नो किन्या दिक तांदा सामना करना हर सेल्स मैन नो स्वेर दी पहली विकरी तो डर लग दे, हो जान दे कि हो दा दिन पारी गुजरेगा, इसलिए हो पहले करदा दर्वाजा खट खटाउन तो बच दा रहन दे, हो दो कप काफी ज्यादा पिन दे, हो आंड गवांड विच फाल तो कम दा रहन दे, दर जना ब शुरू करंदा इक ही टंग होंदा है, ते उया शुरू करना, कम नू टाड़ोना, उधे बारे ज्यादा सोच्चो बिन बस शुरू हो जा, अपनी कार खड़ी करो, अपना सेंपल के इस कड़ो, कंटी ब जाओ, मुस्कर आओ, गुड मानिंग करो, ते अपनी गल्ला मशीन इस तरीक्या नाल गाग दे सामने राख देओ, इदे बारे ज्यादा चिंता न करो, ना सोचो, इस तरह इशुरू करनाल, हिचक दूर हो जान दिये, दुझे, तीजे कर दे, दर्वाजे दे सामने, पुझदे, पुझदे, तोड़ा दिमाग तिखा हो जाएगा, ते तोड पेशकर अपने आप पर बावी हो जाएगी, एक आदमी ने क्या सी, कि जिन्दगी दी सब तो वड़ी समस्या, गरम बिस्तरे तो निकल के ठंडे कमरे चाउना सी, ओधी गल वीच दम सी, तुसी किन्नी देर तक बिस्तरे च लेटे तो सोच दे रहोगे, कि बार निकलना किन तकलीफ दिये, एस तरहां करना तो अडेली ओनना ही मुश्कल हुंदा जाएगा, एस तरहां दी सिद्धी जी गल वीच वी, जेस्टो तो नो अपनी चादर हटा के पैरानू फर्षती रखने तो नो डर लग दे, संदेश स्पस्ट है, जेड़े लोग दुनियाज कोछ कर गुजर देयाओ, इस गल दा इंतजार नहीं कर दे, के कदो ना दा मूड ठीक हुए, बलके मूड नो सही करन दी समरतार रखका देयाओ, एद दो पर योग करो, पहला, छोटे पर तकलीफ दे कमानू करन वास्ते, मशीन नी टंग दा इस्तेमाल करो, उस काम दे बुरे पहल लगदा है, मेरी माव यह दा आप वाद नहीं सी, पर उना ने इस कम नो फुर्ती नल मुकान दा मशीन नी टंग जाद कर लिया, तां जो एक तो बाद वो अपना मान चाहा काम कर सकन, जो दो डाइनिंग दे बल ते जान दी, तो मशीन नी अंदाज नल बरतना नू कतर कर ल चोन लो जड़ा तो अनू ना पसंद है, फिर बिनाओ दे बारे सोचे जा बिनाओ तो डरे उस कम नो कर दियो, ना पसंद गी दे चोटे-चोटे कमान नो करन दा इही टांग सब तो परबावी है, दूसरा, अगला कदम ही है कि तुसी विचार करन, योजनावा बनाओन, सम शीनी टंगा दा इस्तेमाल करो, तुसी मूड बना और दे इंतजार करन दी बजाए, वदिया इही हुएगा कि तुसी बैठ जाओ ते अपने मूड नो बना लो, इती एक खास तकनीक दिती जा रही है, जड़ित तो अड़ी काफी सहता करेगी, पैंसिल दे कागस दा इस्त इन्यु चुनना पहे, això मैं यकिनन पैंसिल दे कागस दो छुनांगा, पैंसिल दे कागस दो तुसी इपने दिमाग नूं किसी समस्यानल बन सकते हो, जड़ु तुसी किसी विचार नूं कागस दे लिख दे ओ, तो वड़ु सारहता अपने आप उस विचार दे के इंतर इस तरह इस करके हुंदा है क्योंकि तोड़ा दिमाग एक को वारी दो कम नहीं कर सकता है। इस तकनीक दे माहर हो जाओ फिर तुसी रॉले रप्पे दे महाल विच भी सोच सकोगे। ते जब तुसी सोचना चाहो लिखना शुरू कर देओ जा डायग्राम बनाना शुरू कर देओ अपने मूड नू बनान दे वदिया तरीक है। मैंनू किसे दिन शुरू करांगा। जद के सानू कहना चाहिदा मैंनू हुने शुरू करदा। इकोदारन लोग पैसे बचाउन दी। हर आदमी मन्द है कि पैसे बचाउना चंगी गाल है। पर ही चंगी गाल है। इदा है मतलब नहीं कि सारे लोग योजना बाद टांगना बच्चत ते निवेश कर दिये। कई लोगां दा बच्चत करनदा इरादाता हुनदा है पर बहुत कट लोग अपने इराध्यां ती अमल करब होंदे। इक नवे जोडे ने इस तरहां बच्चत करने रंब केती। बिल दी तनखा हजार डॉलर सी पर ओत्योदी पतनी जैनेट हर मेने हजार डॉलर खर्च भ ने कर पाए। सालां तक हो सोच दे रहे जदो मेरी तनखाव देगी तोदह असी बच्चत करने शुरू करांगे जदो साड़ी फलानी चीज दियां किस ताँ खतम हो जानगे यहां तासी बच्चत शुरू करांगे अगले मीने अगले साल आखरकार जैनेट नू बच्चत क अपने सफलता थे गुसा आगया। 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 अपने विचारां दा योगदान देता। दोहोर ने बुलिया। पर उना ने केवल मेरे शब्दानों दोहराया। इंज लागरिया सी। जिमें में पत्थरा नल अपना मत्था पान रही है। मैं नी जान पाई के प्रस्तावित पॉलिसी प्रिवर्तन दे बारे उना लोकान दे की राई सी। दरसल उने अग्ये केहा। होना तै ये चाहिदा सी। कि हर आदमी में नुए दसदा क्यों की सोच दा है। आखर का रेस्टनालों सारे पर बावत होन गई। मेरी मित्तर नुए मीटिंग जो कोई सहता नहीं मिली है। पर जेकर तुसी मीटिंग खतम होन दे बाद हाल चे जान दे तो तो नुए चुप चुपीते लोकान दे मुऊं कुझे इस तरहां टिपड़ियां सुना नुए मिल जान दे है। मेरी इच्छा दा होई सी के मैं कुछ कह दिया। किसी ने क्यों नहीं कहा के मैंनू नहीं लगदा सन्वगे वदना अंचाइद है। आम करके पत्थर वांग लोक जड़ी वेटिंग, जड़ी मीटिंग चुप चुपीते बठे रहन दे हैं मीटिंग तो बाद बड़ा कुछ बोल दे है। जड़ उना दे बोलन नाल कोई फरक नहीं बन दा, जड़ वक्त निकल जन दा तो जाग दे ते किरिया शील हो जान दे है। बिजनस मीटिंग वेच लोग तो अड़ी राए तो अड़ी विचार जानना चौन दे है। जड़ा आदमी तो अड़ी राए उन्हों अपनी तो जो रीची बंद रख दा हो अपने प्यारां दे आपको हाडा मारता है। बोलन दी आदत पाओ हार वार जो तो तो अड़ा आतम विश्वास वद्ध है। अपने रचनात्मक विचारा ना लग गया हो। असी सारे जान दे हैं कि कॉले ही दे विद्यार्थी प्रिख्या दी त्यारी किस तरह करते है। जो ना दे जो ना दे एक विद्यार्थी ने भी एक शाम नो बहुत पढ़न दा फैसला लेया क्योंकि अगले दिन उदी प्रिख्या से। इत्थे दस्या गया है कि उदी फैसले दा की होया। उदी शाम किस तरह गुजरी। जो शामीच सत वजे पढ़न ली तियार सी। पर उदा डिनर कुछ पारी हो गया। इसलिए उन्हें सोचया कुछ दे टीवी वेख लए। कुछ देर करदे करदे उन्हें एक कंटे तक टीवी देख्या। क्योंकि सीरियल उन्हों पसंद आ गया। अठ वजे अपनी टेबल ते बैठ गया। एक दम यह उट खुल होता क्योंकि उन्हों अचानक याद आया। कि उन्हों अपनी गर्ल्फ्रेंडनों फोन करना सी। जिस विचाली मिंट लग गया। उन्हें पूरे दिन उसनल गालने सी कीती है। किसे दा फोन भी आ गया। जिस विचाली मिंट लग गया। अपनी डेस्क ते होंदे होंदे जो दी इच्छा होई कि उपिंग पॉंग खेड लए। इस ची खोरकंट अबरबाद हो गया। पिंग पॉंग खेड़न तो बाद उन्हों पसी ना आ गया। इसलिए उन्हें इ किताब खोली पर उन्हें इन्हें निंदर आ रहे सी कियो कुछ समझी नीची पा रहे है। आखरकार उन्हें निंदर दे अग्ये हार मान लेती है। अगली स्वेरों अपने प्रोफेसर नों दस्या। मैंनों लग दा है कि तुसी मैंनों चंगे नंबर दे होगी। मैं इस रिख्या खातर स्वेरे दो बजे तक पड़ाई कीती है। जो करम करंच नहीं जुटिया। क्योंकि उन्हें करम करंदी त्यारी ची बड़ा समा बरबाद कर देता है। ते जो ही ज्यादा त्यारी दा इकला शिकार नहीं। जो ना दा सेल्समेन, जा एक्जीकेटिव, जा प्रफेशनल वरकर, जोसे फाइन नादी, हाउस वाइफ है, सारे इसे तरह दी त्यारी कर दिया है। कोई भी महत्तपूरन काम शुरू करंदो पहलना, वो इसलहीं गप शप कर दिया है, काफी पीन दिया है, पैंसल तेज कर दिया है, पढ़ दिया है, मेज साफ करकी, भी देख दिया है, कई ये हुजियां चीजां कर दिया है, जिन अच फालतू समा बरबाद होंदे, पर एस आदत नो दूर करंदा एक तरिक है, अपने अपनो एक कहो के मैं होन शुरू करंदी हालत वेच, हाँ, कम टालन नाल मेनो कोई फाइदा नहीं होएगा, मैं त्यारी एस बिजनस चे सानु वे हुजे लोग का दि लोड होंदी है, जिना दे कोल दम दार विचार हूं, ते उना ते अमल करंदा दम भी होए, साधी कमपनी दा हर कम बदिया टांग नाल हो सकदा है, चाहे उत्पादन होए, जा मार्केटिंग, जां कोई होर खेतर, मैं यह नहीं दे कैप्टन बणन दे काबिल हो, पैल करना करम करन दा एक खास पैल हो है, पैल करन दा मतलब है, बिना किसे नुक है, कोई महत्ता पूरन काम करना, पैल करन वड़ा बंदा हर बिजनस ते प्रफेशन वेच वेच वखराई दिख जान दे, उदी आमधनी भी काफी होंदी, म पैला मेरे मान चे के विचार आया, उन्हें मैनों दसिया, मैं तादिक मिश्नरी सेल्समेन वां कम कर रहा से, जोड़ा होल सेल्रानू मिलेया करदा, मैं पाया कि साड़े कुल अपने गाकां दे बारे चा, अंकड़े आंदी काट से, मैं कम्पनी दे हार आदमीनालीस बारे मैं आनों दसिया के साड़े मार्केट रिसर्च दी लोड़े, पहला दसारिया ने मेरी गाल अंसुने कर देती, क्योंकि मैनेजमेंट नों वे दी महत्ता समझ ने सी आई, पर मैंनों पका विश्वास सी के साड़ी कमपनी जो मार्केटिंग रिसर्च होनी चाहिए दी है, इ मैं हर थां तो जानकारी का तरकी थी, हर तरह हर में ने करदा रहा, छेती मैनेजमेंट ते दुझे सील्स मैना नों समझ आ गया, कि मैं जड़ा कुछ कर रहा हूं साच मुची महत्ता पूर ने, इस ते बाद उवी इस कमच दिल चस्पी लैन लगे, अपनी रिसर्च अज मेरे कुल दो सह योगीक सेक्टरी ते तिन गुणा वर्धतन खा है, पहल करन दी आदतनों विक्सत करन ले, ये थे दो विशेश अभियास दते गया, पहला, संगर्श करन वड़ा बनो, जदो तुसी एहो जई कोई गल सोचो, जड़ी तोडे हिसाब नाल किती जाने च जाई दिया है, तो तुसी एकदाम उस विचार नो चुकलाओ, फिर उदेली संगर शुरू कार देऊ, मेरे ग्वान चीक नमी कॉलनी बन रही सी, जड़ी तकरीबन दो ते हाई बन चुके सी, पर एदे बाद हो दा विस्थार ठप हो गया, कुझे हो ज़े परवार हो थे र पर हैरी एल एहुजया नहीं सी, वो महाल दी परवा करदा सी, उन्हें फैसला लेया कि वो इन्हों चंगी कॉलनी बनाओन लेई, संगर्श करेगा, हैरी ने कुझ दोस्तानाल गल कीती, उन्हें दस्या कि वो कॉलनी एक बहतरीन कॉलनी बन सकती है, परे देली यतन करने पह हो गया, द्रखत लगान दी, मोहिम दी शुरुवात हुई, बच्चिया ले खेड़ दा मैदान बन गया, स्विमिंग पूल भी बन गया, लापरवा परवार भी उत्शाइस मर्थक बन गय, पूरी कॉलनी च एक नवी जान पे गई, उन्हों थो निकलन ते दिल खुश हो ज है, यसनाली पता चल्दा है कि संगर्ष करन वड़ा इंसान, चाहे ता नर्क नुवी सोर्ग च बदल सकते है, की तो नुवेस्तरान लगदा है कि बिजनस वेची क नमा डिपार्टमेंट बढ़नान चाहिए, जा तो डी कंपनी नुब बजार ची क नमा प्रोड़ाक्ट लि जी हा, ता यदेली पैल ते संगर्ष करू, की तिसी चंदी हो कि तो डे बच्चे दे स्कूल कंप्यूटर लगणे चाहिए, जी हा, ता यदेली पैल करू, एस तरा इनू संबब बनाव, ते तुसी एगाल जानलो, हालांके हर संगर्ष शुरुवात वेचिक बंदेदा पर जे विचारांच दम होए, छेती बहुत लोग तो अडे समर्थंच खड़े हो जानगे, उद्ध में ते संगर्षील इंसान बनो, दूसरा वलन्टियर बनो, साडे चो हरिक दे जीवन्च एहुजय मौकाया हुएगा, जदो असी किसे संस्थाच स्वै सेवा करना चांद के डर, के लोकी की कहनगे, एही डर लोकी साडेती हसनगे, सानु जिगाडू कहनगे, सानु अबिल आखी समझनगे, एही डर बहुत या लोकान अग्य वदन तो रोक दाए, इस सु बावक भी है, तुसी लोकान दा समर्थं उना दियां तारी फान चाओ, पर अपने आपने पुछो मैं किना लोकान तो तरीफ चाओ न, उना लोकान कोलू, टेड़े मेरी नाली इरखा दे कारणास दे है, जा उना लोकान दी, जेड़े उद्मी बढ़के काम करके सफलूं दे, सही विकल्प की है, के दसन दी लोड नहीं, वलंटियर वखरा देख जान दे, वोदे वल खास्ते आंदेता जान दे, सब तो महत्तपूरन गाली है, के उस्वैस सिवा करके अपनी उचेरी योगता, ते अभी लाखानू सारे आंदे सामने ले आउंदे, पक्के तो और ते वलंटियर नू विशेश काम सौंपे जान गे, आप बिजनस फॉज जा अपनी कौम द हैं, ओ आदमी जो सिरे ते खड़ा रहन दे, ओ आदमी जड़ा दुखी हुंदा रहन दे, ओ निठला हुंदे, जेड़ा केवल ऐसे करके उत्थे रहन दे, क्योंकि ओ करम ते मैं दांच नहीं उतर दा, जेड़ा विचार कर दा, ओ ते अमल कर दा, ओ सुदमी आदमी दे, प बंदा किसेनू डिस्टरब नहीं करदा, वो बंदा काम नहीं करदा, जान जदों ता कोनू दस्या ना जाय यह कुझ नहीं करदा, कि तुसी ये ने गल्लांदी किसे कोड़ों तरीफ हुनदी, सुनी, जावे की है। उद्धम करंदी आदतनु वदावाद दियो इना मुख नुक्तियां द अभियास करो। पहला, उदमी बनो, कामनू करन वाले बनो, कामनू टालन वाले ना बनो, दुजा, हलात्तां दे आ दर्शक होन दा इंतजार ना करो, उकदे आ दर्शक नहीं होन गे, पवेक्च रुकावटां ते मुश्कलां दी आस्त करो, ते जदो ओन तो दोनानू सल्जान दा तरीका ते जाब, याद रखो केवल विचारानाल सफलता नहीं मिल दी, विचारान दा मुलताइं जदो तुसी ओनाती अमल कर देओ, चोथा, डर नू दूर करन ते आतम विश्वास नू हासल करन ले उद्धम करो, जिस काम तो तुसी डर देओ, करो ते तो अड़ा डर दूर हो ज चेवा, हुणे काम शुरू करन दे बारे सोचो, कल, अगले हफ्ते, बात जच, तेसे तरांदे शबद, असफलता दे शबद, कदे नहीं दे, समानर्थी खान, इस तरांदे बंदे बणू में, हुणे ही इस काम नू शुरू कार देनना, सत्वा, काम चे जोट जाओ, काम करन दी त्यारीच समा बरबाद ना करू, एधी बजाई सिद्धा काम ते लग जाओ, अठ्वा, पैल करो, संगर्ष करो, बाल नू खोके गोल वल दोड लगाओ, वलंटियर बनो, एधसो के तो अड़ेचो दुम करन दी योगता, ते महत्त छेख टाओ, काम करन दी योगता लोगता